गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम science class seventh chapter seventh जंतुओं में पोषण के अंतर्गत मनुष्य में दांतों के प्रकार, उनके कार्य और शाकाहारी जंतुओं में पाचन के विषय में जानेंगे। बच्चों, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि भोजन के पाचन में दांतों का बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है और मुख गुहा में बत्तीस दांत होते हैं। मनुष्य के मुख में चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं। कृंतक, जिनका कार्य भोजन को काटना और कुतरना है। उसके बाद दूसरे प्रकार के दांत रदनक, जो चीरने और फाड़ने के काम आते हैं। ये प्रत्येक जबड़े में दो दो की संख्या में होते हैं और मांसाहारी जानवरों में ज़्यादा विकसित होते हैं। उसके बाद अग्र चवर्णक, जो कि चबाने का कार्य करते हैं, प्रत्येक जबड़े में चार चार की संख्या में होते हैं और 10 से 12 वर्ष की आयु तक पूर्ण रूप से विकसित हो जाते हैं। चौथे प्रकार के दांत चवर्णक, जिन्हें मोलर्स भी कहते हैं, जो चबाने और पीसने का कार्य करते हैं और प्रत्येक जबड़े में छः छः दांत पाए जाते हैं। बच्चों, तुमने शाकाहारी पशुओं जैसे गाय, भैंस आदि को घास आदि को जल्दी जल्दी निकलते हुए देखा होगा। ये घास आमाशय के एक भाग में इकट्ठी हो जाती है, जिसे रूमेन या प्रथम आमाशय भी कहते हैं और यहीं भोजन का आंशिक पाचन होता है। इसे जुगाली भी कहते हैं। यही भोजन फिर छोटे छोटे पिंडकों के रूप में मुंह में वापस आ जाता है और जिसे लगातार चबाया जाता है। चबाने की यह प्रक्रिया रोमंथन और ये जंतु रूमिनेंट्स कहलाते हैं। इन जंतुओं के भोजन में क्योंकि सेल्यूलोज की मात्रा अधिक होती है और इनका पाचन आसानी से नहीं हो सकता। रूमिनेंट्स में छोटी आंत और बड़ी आंत के बीच में एक लंबी संरचना होती है जिसे अंधनाल या सीकम कहते हैं और भोजन के सेल्यूलोज का पाचन इसी स्थान पर होता है। यह सीकम मनुष्य में नहीं पाया जाता। और बच्चों, अब एक्सरसाइज टाइम और इन्हीं अभ्यास प्रश्नों के साथ फिर मिलेंगे। Good bye.